बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब लोग अपने खुश और आबाद होंगे अपने अपने घरों में। अल्लाह सबके घरों में खैर आफ़ियत रखे। तो मेरी तो जी मॉर्निंग स्टार्ट हुई आज जोशांदे से, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा मुझे फ़्लू और कफ़ और फ़ीवर रहा है पिछले दिनों। और आज तो वॉइस ओवर हो रहा है, लेकिन इन जब ये मैंने वीडियो बना रही थी आप लोगों के लिए तो लिटरली बोला भी नहीं जा रहा था और कफ़ बहुत ज़्यादा थी। तो मैंने ये बताना चाह रही थी, मैं जोशांदा ले रही थी और साथ में जो है ना ये विटामिन सी का इंटेक आप ज़्यादा कर दिया करें, क्योंकि ये बहुत अच्छा होता है। इससे आपके अंदर जो है ना इम्यून सिस्टम को जो है ना वो आपको स्ट्रॉन्ग करता है और हेल्प आउट करता है आपको ना आ, मतलब पावर में स्ट्रॉन्ग में वीकनेस नहीं होने देता और वैसे भी फ़्लू के लिए तो बहुत अच्छा होता है। तो ये मैं विटामिन सी पी रही थी। साथ में एक बड़ा मज़े का टोटका था, मैंने मुझे मेरे हस्बैंड ने ही बताया था, यासिर ने, वो अक्सर ऐसे टोटके बहुत ज़्यादा करते हैं। <laughs> तो उनकी तो रेमेडी ये भी है कि जोशांदा एक नहीं दो इकट्ठे पैकेट्स डाल के पीना चाहिए। तो उसमें क्या था, मैंने जिंजर और हनी और साथ में ब्लैक पेपर जो थी ना उसको भी मिक्स करके रखा हुआ था, उसको भी मैं गर्म पानी में डिज़ोल्व करके पी रही थी। तो अल्हम्दुलिल्लाह within one and half day में ही जो है ना वो मैं काफ़ी रिकवर कर गई थी। तो ये जी आज का मेन्यू है, बहुत ही क्विक बनाएंगे। तबीयत ठीक नहीं थी तो सोच रही थी कि हल्का भी हो, अच्छा भी हो और मज़े का भी लगे और जल्दी क्या बन सकता है। तो ये जी मैंने जो पूरा मील है ना ऑलमोस्ट पंद्रह मिनट में जो है ना वो प्रिपेयर किया था। बॉयल मैंने आलू मैंने पहले बॉयल करने रख दिए थे। तो सबसे पहले हम बनाएंगे मटर पुलाव। ये इतना मज़े का पुलाव बनता है ना और आठ मिनट के अंदर बनता है, मतलब इतनी जल्दी मैं मुझे नहीं लगता कि कभी कोई चावल इतनी जल्दी बनते हैं। तो मैंने क्या किया था, इसमें प्याज, अदरक, लहसुन, हरी मिर्च, लौंग, दालचीनी, ये सब चीज़ें, साथ में ये जा रहा है इसमें गरम मसाला और इसके साथ जाएगा नमक, ये है ज़ीरा पाउडर और ये है काली मिर्च। टेस्ट की अकॉर्डिंगली कर सकते हैं, तेज़ कम ज़्यादा कर सकते हैं, लेकिन ये मैंने जस्ट एक एक table spoon, half table spoon मेरा गरम मसाला था, हाफ़ टेबल स्पून काली मिर्च, एक टेबल स्पून नमक। एक कप चावल का बना रही हूँ, छोटी सी फैमिली है तो इसकी वजह से बहुत ज़्यादा जो है वो मील बड़ा प्रिपेयर नहीं करती, छोटा है और खा और ये भी खाना यकीन करें अक्सर बचा रह जाता है कि नहीं खाया जाता या कम खाते हैं हम लोग, तो हमारे लिए बहुत ज़्यादा होता है। एक दो लोग मुझे कमेंट्स में कह रहे थे कि आप इतना कम खाना कैसे बना देती हैं, तो वो इसीलिए बनाती हूँ जब माशाल्लाह फैमिलीज़ आती हैं, गेट टुगेदर होता है, फिर तो बड़े बड़े खाने बनते हैं, अदरवाइज़ ये थोड़ा सा भी बहुत है। मैंने ऑयल में क्या किया था, पहले प्याज सौटे कर लिया, उसमें लहसुन अदरक का पेस्ट डाल दिया और साथ में इसमें दालचीनी लौंग डाल दी। वो प्याज के साथ ही करनी है आपने, उससे अरोमा बड़ा अच्छा आएगा। जल चले गए इसमें मटर, हल्का सा पानी डाला ताकि जो प्याज है वो ज़्यादा डार्क ना हो जाए।
और इसके बाद इसमें हरी मिर्च डाली। भुनाई में नहीं डालनी, पहले बाद में डालनी है पानी डालने के बाद, ताकि हरी मिर्चें और मसाले जलें ना। मिक्स मसाले डाल दिए और एक कप मेरे पास राइस का है तो एक ही कप जो है वो मैं पानी का ऐड कर रही हूँ। तो प्रेशर में जो कुकर में चावल बनाने का यही फ़ायदा होता है, एक तो बनते बड़ी जल्दी हैं और दूसरी बात ये बनते बड़े जूसी हैं। ये मैंने बड़ा मैं मुझे मैं पहले एक टाइम पर इसी तरीके से बड़े ट्रेडिशनल तरीके से बनाती होती थी, लेकिन मुझे अब टाइम के साथ साथ फ़ील हुआ है कि नहीं, इस तरह चावल ज़्यादा टेस्टी बनते हैं। ये चली गई इसमें हरी मिर्च और मैंने अब इसमें पूरा पूरा देखे पानी है और मैंने इसको बंद किया और इसको पाँच मिनट का प्रोसेस था cooking का और तीन मिनट तेज़ बॉइलिंग के बाद तीन मिनट में जस्ट प्रेशर बंद कर देना और आठ मतलब टोटल आठ मिनट लगेंगे और चावल इंशाल्लाह रेडी हो जाएंगे। एक बनाने लगी हूँ चटनी, सौदी चटनी है और बचपन से यही खाते आ रहे हैं तो आज भी दिल यही करता है। हरी मिर्च ले ली, टमाटर ले लिया, लेमन ले लिया, काली मिर्च ले ली और सॉल्ट ले लिया। आपने लेमन पहले नहीं डालना, सबसे पहले टमाटर, हरी मिर्च और नमक को और काली मिर्च को अच्छे से चॉप कर लेना है, ग्राइंड कर लें। ज़्यादा प्यूरी फॉर्म में चाह रहे हैं प्यूरी बना लें, लेकिन हम थोड़ी सी क्रश टाइप रखते हैं। ये इसमें चला गया लेमन। लेमन इसलिए लास्ट में डालते हैं ताकि जो एक कड़वाहट ना आए, क्रश करने से कड़वाहट आ जाती है। तो मैंने अब इसको डिश आउट कर दिया। देखें मैंने बाउल में डाल लिया है, चटनी रेडी है। प्रेशर जो है चावल का ओपन कर दिया। ये देखें माशाल्लाह कितने खूबसूरत और खिले हुए चावल हैं। सॉफ्ट से स्लाइडली हैंड से आपने इसको मिक्स करना है हल्का सा और बस इस तरीके से हिलाना है, ज़्यादा चम्मच नहीं घुमाने। और उसके बाद आपने इसको सर्विंग ट्रे में डाल लेना है। हम बना रहे हैं साथ में थोड़ी सी दही भलियाँ भलियाँ कह लें या पकौड़ियाँ या दही भल्ले जो भी हैं। मैंने इसमें क्या किया है, बारीक कटे हुए सारी इंग्रेडिएंट्स है जैसे प्याज, टमाटर, पुदीना और क्रश किया हुआ वो क्यूकम्बर, उसको स्क्वीज़ करके पानी निकाल लिया था। और मैंने क्या किया है, दही में थोड़ा सा नमक, हल्की सी चीनी और काली मिर्च, ये तीन चीज़ें मिक्स कर लेनी है। और इसके बाद देखें प्याज जा रहा है, हरी मिर्च, पुदीना, धनिया, खीरा, ये सब चीज़ें डाल दी हैं। दही फुल्कियाँ आपने पानी में सोक करके स्क्वीज़ करके निकाल लेनी है और आपने वो साथ में नहीं डालनी। पहले आपने वेजिटेबल्स जो मिक्स हैं वो सब मिक्स करनी है योगर्ट में और स्लाइटली सॉफ्टली हैंड से आपने दही फुल्कियों को भी मिक्स कर लेना है। ये देखें ये भी सर्विंग के लिए रेडी है। मैंने क्या किया है, पुदीना ले लिया है, हरी मिर्च बड़े साइज़ की जो स्पाइसी नहीं होती वो वाली, और लेमन आपकी चॉइस है, और पोटैटोस में बॉयल कर लिए हैं, हरी मिर्च और जस्ट ज़ीरा और नमक। ये हैं हरे मसाले के कबाब। इतने मज़े के आलू के कबाब कटलेट्स बनते हैं ना ये, आ, मतलब एक बंदा आराम से पाँच से छः खा जाता है। मैंने क्या किया था, पुदीने पुदीने को बॉयल आलू के साथ मिक्स कर लिया अच्छे तरीके से और साथ में सारे मसाले ऐड कर देने। हरी मिर्च आपने बड़ी वाली लेनी है, छोटी नहीं लेनी, नहीं तो ये स्पाइसी हो जाएगा। लेकिन अगर बड़ी लेंगे ना तो एक फ्लेवर आएगा पोटैटोज़ में। तो ये देखिए मैं इसको स्क्वायर शेप में बना रही हूँ, स्क्वायर भी नहीं बना रही, थोड़ा सा जो है ना।
कह लें रेक्टेंगल शेप की बन रही है कि ताकि थोड़ी सी लंबी लंबी हो। तो गोल तो कटलस अक्सर मेजॉरिटी हर घर में बनते हैं, तो ये वाला जो है ना इस तरह बनेगा। इसके बाद मैंने क्या किया था, कॉर्नफ्लोर को पानी में डिज़ोल्व कर लिया। अब एक एक कटलस को मैंने फ्राई कर लेना है। इतने अच्छे बनते हैं ना, मैं दो कलर्स के करती हूँ। अक्सर जब मेरे पास वैरायटी देनी होती है ना, मैं एक ही चीज़ को ना दो कलर्स में कर लेती हूँ, लाइट गोल्डन और डार्क कलर में। तो लाइट और गोल्डन का ये फ़ायदा हो जाता है कि वो ज़रा थोड़ी सी प्रेजेंटेशन उसकी बड़ी खूबसूरत लगती है और साथ में बहुत ज़्यादा उसको आपको कुछ उसके ऊपर कुछ लगाना नहीं पड़ता। ये देखिए मैं इसको हल्के सॉफ्ट हैंड से फ्राई कर लूँगी। जब ये पैन खुद ही छोड़ेगा ना आपने, तभी इसको दोनों तरफ से गोल्डन कर लेना और डिश आउट कर लेना। देखें ये भी इतनी जल्दी बनी, बस पोटैटो बॉयल्स थे और विद इन फाइव मिनट इसको लगे हैं। और ये पूरा अगर तो स्पीड बहुत तेज़ है तो पंद्रह मिनट लगते हैं इस पूरी प्रिपरेशन को, और आपका टेबल जो मेन्यू वो इतना शानदार माशाल्लाह रेडी हो जाता है। और ये जी मैं खाना खाने लगी हूँ। खदीजा को मैं बुला रही थी कि आ जाए खाना खा लें। थोड़ा सा खाना उसको ज़बरदस्ती खिलाना पड़ता है वरना वो खाना नहीं खाती है। अब थोड़ा थोड़ा चीज़ें ज़बरदस्ती जब खिलाती हूँ ना तो उसको टेस्ट बड्स जो हैं डेवलप हो रहे हैं और नई नई चीज़ें उसको इंट्रोड्यूस हो रही हैं। बेसिकली खदीजा का भी जो फ्लेवर है ना वो अरबी स्टाइल का, उसको वही खाने पसंद लगते हैं, अच्छे लगते हैं। तो कोशिश तो मेरी वही वाली होती है बनाने की, लेकिन कभी कभी जब हमारे जैसों का भी कुछ दिल करता है खाने को तो वो नहीं खाती हैं। अभी उनको ही खाना खिला रही थी सबसे पहले, उनको खिलाया और उसके बाद साथ में ख़ुद खाया है। तो I hope so आज का सिंपल सा मेन्यू आपको पसंद आया होगा। कभी कभी जब दिल ना कुछ कर रहा हो और बड़ा कुछ ज़बरदस्त किस्म का ना खाना, मतलब कुछ खाने को दिल कर रहा है और सिंपल वे में, तो आप ये बस मटर पुलाव, थोड़ा सा दही फुल्कियाँ और टमाटो की चटनी, कटलस आपकी चॉइस है, हरे कटलस हाई टी में यूज़ हो जाते हैं, वैसे हो जाते हैं, बच्चों को बंस वगैरह में डाल के दे सकते हैं, ये आपकी ऑन चॉइस पर है। तो I hope so आज का जो मेन्यू आपको पसंद आया होगा। समर में जब इतनी देर किचन में जाने को दिल नहीं कर रहा होता तो बहुत क्विक वे में ये बन जाता है। मैं तो बहुत जल्दी बना लेती हूँ। आप I hope so जितनी मदर्स हैं उन सबकी स्पीड इतनी ही तेज़ होती है, वो एक्सपर्ट हो चुकी होती हैं खाने बना बना के, तो उनको इनका ईज़ी होता है। तो दुरूद शरीफ पढ़ते रहें, एक दूसरे को हमेशा दुआओं में याद रखा करें। तो इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में आपके साथ मुलाकात होगी। तो अक्सर लोग कहते हैं कि आप बोलती हैं या मैं कोई सिर्फ दुरूद शरीफ इसलिए कहती हूँ कि अगर हम हर टाइम दुरूद शरीफ पढ़ेंगे तो इंशाल्लाह आखिरत रोज़ आखिरत हमारी भी आका जी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो हैं वो हमारे लिए भी हमारी शफ़ाअत करेंगे इंशाल्लाह। ओके जी, अल्लाह हाफिज़।